कैसे समझें कि हमारा बच्चा हमारे पेट में सही है? डेली फीटल मूवमेंट्स किसे कहते हैं? 10 से 12 बार आपको मूवमेंट हो रही है। Hi, I am doctor Kalpana Aggarwal, gynae obs and IVF specialist. आज मैं आपको एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में बताना चाहती हूँ, जो मेरी क्लिनिक्स में एक बहुत ही बार बार पूछा जाने वाला क्वेश्चन है। कैसे समझें कि हमारा बच्चा हमारे पेट में सही है? इसके लिए इम्पॉर्टेंट होता है जानना डेली फीटल मूवमेंट्स किसे कहते हैं, या फिर बच्चा पेट में सही से घूम रहा है नहीं, ये कैसे जानना है। जो बच्चे की मूवमेंट्स हैं वो किसी भी माँ को जनरली pregnancy के पाँचवें यानी अट्ठारहवें वीक से लेकर बाईसवें वीक तक महसूस होनी शुरू हो जाती है। इस मूवमेंट का एहसास अलग-अलग महिलाओं के एहसास से समझे तो कुछ ऐसे बोलते हैं जैसे कि पेट में गुदगुदी हुई, कुछ ये कहते हैं कि जैसे प्लेट में बटरफ्लाई सी भागी, कुछ ऐसे प्रॉपर मूवमेंट्स की तरह जैसे कि अंदर कुछ हिल रहा है, ऐसा एहसास बताते हैं। ये आपका एहसास आपका अपना होगा, लेकिन आपको जब ये मूवमेंट होगी तो खुद से समझ में आ जाएगा कि आज तो कुछ अलग हुआ है और वो शायद आपकी फर्स्ट बेबी फीटल किक हो, तो उस एहसास को एंजॉय कीजिएगा। आगे बढ़ती हुई pregnancy, जैसे कि हम छठे से सातवें महीने में जाने लगते हैं, तो ये फीटल किक काउंट्स या फीटल मूवमेंट्स हमें और अच्छे से पता चलनी शुरू हो जाती हैं और उस टाइम से हमें काउंटिंग भी करनी चाहिए। ऐसा कहा जाता है कि अगर पूरे दिन में 10 से 12 बार आपको मूवमेंट हो रही है तो इसका मतलब आपका बच्चा सही है। ये मूवमेंट आप स्पेशली खाना खाने के बाद ज़रूर नोटिस कीजिए, क्योंकि जैसे ही खाना आपसे आपके पेट से बच्चे के अंदर जाता है उसके एनर्जी लेवल्स भी बढ़ते हैं और वो बहुत ज़्यादा हलचल में आ जाता है। खाना खाने के बाद एक से दो अगर मूवमेंट होते हैं तो एक अच्छा साइन माना जाता है। एक ध्यान रखने वाली बात होती है जो कि बहुत महिलाओं की कंप्लेन होती है कि मुझे तो मूवमेंट्स का पता ही नहीं चलता। ऐसा नहीं है, मूवमेंट्स का सब महिलाओं को पता चलता है, लेकिन आपको उसको कई बार ध्यान से समझना पड़ता है। तो उसके लिए एडवाइस किया जाता है आप एकदम शांति से करवट लेके उल्टे या सीधे हाथ की पेट पे हाथ रखते हुए उस मूवमेंट्स को समझने की कोशिश करें और तब आपको शायद उस हलचल का अच्छे से एहसास हो जाए, क्योंकि आप ही हैं जो बच्चे को अच्छे से समझ सकती हैं और उसका डेली बेसिस पे ध्यान रख सकती हैं कि वो बच्चा आपके पेट में सुरक्षित है कि नहीं है। तो डेली फीटल किक काउंट, जिसको हम DFMC या DFKC भी बोलते हैं, उसको जानना और समझना बहुत ज़रूरी है। अगर कभी भी लगे आपका बच्चा कम घूम रहा है, स्पेशली सातवें महीने की pregnancy के बाद, तो तुरंत ही अपने डॉक्टर को रिपोर्ट करें और अस्पताल में जाके हो सके तो एक बार धड़कन चेक करवाएं और ज़रूरत पड़ने पे अल्ट्रासाउंड भी करवाना पड़ सकता है। इस चीज़ को इग्नोर ना करें, जैसे कि हो सकता है आपके घर के बड़े आस पड़ोस वाले कहें कि नहीं ऐसा हो जाता है, फीटल किक काउंट नहीं महसूस हो रही, तो उसको इग्नोर ना करें। हाँ, ऐसा होगा कई बार, लेकिन दो से तीन घंटे के लिए जब बच्चा अपना सो रहा होता है, उस समय वो कोई एक्टिविटी नहीं कर रहा होता है, तो उस टाइम पे आप कुछ खा के एहसास कीजिए कि बच्चा मूवमेंट कर रहा है कि नहीं।
अगर इन सब कोशिशों के बावजूद भी बच्चा मूवमेंट ना करे, तुरंत ही प्लीज़ हॉस्पिटल रिपोर्ट कीजिए, क्योंकि आपके बच्चे की सुरक्षा आपकी फीलिंग्स में है। धन्यवाद।